How to fix Redmi 4 headphone jack problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Headphone Jack प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो अगर दोस्तों आपको भी Headphone Jack के रिलेटेड पर कोई भी इशू, कोई भी प्रॉब्लम आते हैं तो आज के इस वीडियो के साथ बने रहिए, क्योंकि दोस्तों मैं इस वीडियो पर आपको कुछ ऐसा सॉल्यूशंस बताऊंगा जिसको आप फॉलो करते हुए अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो Headphone Jack जो है दोस्तों वो कभी-कभी फिक्स हो जाते हैं, लेकिन कभी-कभी उसको टेक्निकली फिक्स करना भी होते हैं, यानी कि हार्डवेयर के प्रॉब्लम के वजह से यहाँ पर जो है इशू क्रिएट हो जाते हैं। तो आपको उस वक्त क्या करना है तो वह सभी मैं आपको इस वीडियो पर ही सजेस्ट कर दूंगा। आप सिंपली इस वीडियो को देखिए और सारे चीज़ें फॉलो कीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों Headphone Jack का जो इशू है वो आपके हेडफोन पे भी हो सकते हैं, ठीक है, और आपके जो मोबाइल पे प्लग है हेडफोन का तो उसमें भी प्रॉब्लम हो सकता है। दोनों में ही प्रॉब्लम हो सकती है, हेडफोन प्लग या फिर हेडफोन का जो जैक है उसमें प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, आपके जो ईयरफोन है उसमें। तो अगर कोई टूटा हुआ हेडफोन आप यूज़ कर रहे हैं तो उसको साइड में करके आप एक अच्छे से हेडफोन जो है उसको अपने फ़ोन पे भर के देखिए, ठीक है। अगर जो नया वाला हेडफोन है वो काम कर जाता है तो ठीक है, अगर उसमें भी सेम प्रॉब्लम है तो दोस्तों हो सकते हैं वो नॉट सपोर्टेड हो, तो सपोर्टेड वाला ही आप यूज़ करके देखिए, ठीक है, सपोर्टेड हेडफोन। क्योंकि दोस्तों सभी जो हेडफोन होते हैं वो अपने डिवाइस के लिए सपोर्टेड नहीं रहते हैं, तो आपको सपोर्टेड वाला हेडफोन ही यूज़ करना है और देखना है कि काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर काम करते ठीक है, नहीं करते तो आप अपने हेडफोन प्लग जो है नीचे में उसको थोड़ा सा साफ़ करके देखिए, एयरबड लीजिए, ठीक है, या तो फिर कोई लकड़ी में कॉटन वगैरह लेके आप उसको थोड़ा सा साफ़ करके देखिए, ठीक है, या तो फिर आप ड्रायर से थोड़ा सा जो है हवा भर के भी देखिए, तो क्या होगा, कोई कचरा वगैरह रहेगा तो साफ़ हो जाएगा, ठीक है। कई बार कचरे की वजह से जो है आपके Headphone Jack का इशू यहाँ पर सामने आ जाते हैं, तो थोड़ा बहुत साफ़ करके देखिए और अपने फ़ोन को जो है थोड़ा सा चेक करके भी देखिए, ठीक है। तो पहले आप उस प्लग को जो है साफ़ करने की कोशिश करें, आपका प्रॉब्लम उससे सॉल्व हो जाएगा। तो आप ये करके भी देख सकते हैं। अगर दोस्तों ये चीज़ काम कर जाते हैं तो आप हेडफोन को अभी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दोबारा से अगर प्रॉब्लम आते हैं तो हेडफोन को जो है दोस्तों आप एक बार प्लग कीजिए ज़ोर से और ज़ोर से उसको बाहर निकाल दीजिए, ठीक है। तो ये काम आपको जल्दी में करना होगा, ठीक है, फास्ट मोड से आप कीजिए, फटक से जो है अपने ईयरफोन को अपने फ़ोन पे ऐड कीजिए और उसके बाद आपको जो है ज़ोर से ही उसको खींच के बाहर निकालना भी है। तो इससे क्या हो जाता है दोस्तों, कई बार प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाता है। तो आप ये करके भी देख सकते हैं, ठीक है।
तो अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, नहीं होते तो फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करके ट्राई करके भी आप देख सकते हैं। फ़ोन रिस्टार्ट करने के बाद भी दोस्तों प्रॉब्लम जो है कई तरह का सॉल्व हो जाते हैं और हमने खुद से देखा है एक्सपीरियंस करके, तो आप भी करके देखें। फिर भी दोस्तों प्रॉब्लम आ रहा है तो क्या हो सकता है, यहाँ पर आपको हार्डवेयर का इशू हो सकते हैं, तो आपको किसी भी टेक्नीशियन के मदद लेके इसको फिक्स करना है, ठीक है। तो आप दोस्तों अपने नज़दीकी टाउन एरिया पर जाके कोई टेक्नीशियन को ढूंढ लीजिए, या तो फिर सर्विस सेंटर है तो आप सर्विस सेंटर पर जा सकते हैं। अगर आपके पास वारंटी है फ़ोन का तो आप वारंटी कार्ड को लेके जाके आप फ्री में भी प्रॉब्लम को सॉल्व आउट कर सकते हैं, लेकिन आपके फ़ोन वारंटी के अंदर होना चाहिए एक साल से कम, ठीक है। तो आप दोस्तों इस तरीके से जो है अपने Headphone Jack के इशू को फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है हम हमारी तरफ से फिक्स नहीं कर पाते हैं, ठीक है। जो भी पॉसिबल सॉल्यूशन था मैंने आपको बता दिया है। अगर काम बनते हैं तो ठीक है, नहीं बनते तो यहाँ पर दोस्तों हम कुछ नहीं कर सकते। हार्डवेयर का इशू होने से दोस्तों वो तो टेक्नीशियन फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों शॉर्ट सर्किट या फिर कनेक्शन पे प्रॉब्लम तो उन सब के वजह से ये इशू हो जाते हैं, तो उसके पास जाइए और फिक्स करवा लीजिए, ठीक है। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.